हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल PKM की भी स्कॉर्ड में आज हम पबजी लैक फिक्स की उपर आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं जिससे आपका 100% लैक फिक्स होगा और 110% हीटिंग इशू फिक्स होगा तो चलिए वीडियो पर बने रहिए भाई जिसको क आपको 100% लैक्स करेंगे तो इस लेके चलता हूं मैं आपको एक लिंक पर लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा जैसी आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक पेज ओपिन होगा कुछ इस तरह से आपको नीचे स्क्रॉल करके नीचे आना है फिर आपक आपको दो बार बैक करना है फिर देखेंगे आप यहाँ पर यह और लिंक मतलब रेडी हो चुकिए आपकी लिंक आपको उस पर क्लिक करना है लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको यह दीखेगा जी एफेस प्रीमियम 18.0 यह बिलकुल नया जी एफेस है अगर आप इसको ग जैसे ही आप को इस्टॉल गरेंगे तो आपके सामने पहले है इस कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा और आपको गेम वेरियंट चेक करना है अपना ग्लोगल 0.18.0 है जो अभी करेंड लेटेस वर्दन है पबजी का उसके बाद आप जाएंगे बेसिक ग्राफिक स्पे स सबसे पहले और इस शॉलूशन को अटो है तो अगर आपके पास जवाइस कौन सा है 3GB है 2GB है 4GB है तो अगर आपके पास 2GB है तो 800 रख सकते हैं और 3GB है तो 960 इंटू 540 लेकिन इस सुपर मत जाना 3GB की डवाइस में फिर लैग होगा आप 960 इंटू 540 कर सकते हैं 3GB की और जो शेडव है वो डिसेवल कर देना है और MS जवाल A है उसको भी डिसेवल कर देना है और इस चाल यहां पर कोच भी रखें कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं कलरफुल पसंद करता हूं तो मैं कलरफुल ही लखूंगा उसके बाद बैक में आना है और मिस्लेनियस ग्राफि अब दिये तो आप 64 रख सकते हैं और रेंडरिंग लेवल मीडियम रखें और बाकी सब अब्जेक्ट डिस्टेंस माटेरियल अलोड डिस्टेंस लो रख लें डिटेल मोड को डिसेवल कर दें लाइट एफेक्ट को भी डिसेवल कर दें इसके बाद आपको बैक आजाना है इसके बाद आना है आपको Advanced Graphics पर Advanced Graphics पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने सबसे पेला आएगा Memorytime का Option आपको इसको इणेवल कर देना है और Zero Lag mode का भी Option को इसको इसको इणेवल कर देना है जैसी आप इनेवल कर देना जैसी आपको करेंगे तो इस पा जागा Auto Setting Optimize Graphics was Xiaomi Redmi Note 7 pro मतलब autographic set हो चुके हैं config automatic apply हो चुके है आपकी device पे और advanced lag mode पे आपको click करना है तो यहाँ पर performance maximum fps आ रहा है मतलब इसका मतलब मुझे 60 fps मिलेगा अगर आपको 60 fps चाहिए तो आप इसको click करें और अगर आपको ultra तक चाहिए balance दिक recommended है तो आप इस पर click करें क्योंकि अगर आपको device battery कम है device की तो आप balance पर लगके चला सकते हैं लेकिन आपका device lag नहीं करेगा फिलाल मुझे 60 fps चीए तो मैं इस पर click करदा हूँ आप दौनों पर चला के देखें जो आपको best लगे उसको रखें जरूरी नहीं है कि 60 fps मेले हमें जरूरी यह है कि हमारा game smooth चले तो आप एक बार recommended भी जरूर ट्राइ करें क्योंकि दोनों option काफी अच्छे हैं इस app में फिर उसके बाद आना है आपको optimize graphics type पे उसको smooth पर click कर देना है जो already पहले से होगा और hardware accelerating rendering इस पर click करेंगे तो इस पर आएगा opengl 2.0 improve game performance आप इस पर ही जहने दे यह आपकी game की performance को improve करेगा अगर quality चीए आपको तो आप third point पर भी click कर सकते लेकिन आप performance पर जाए quality पर नहीं जाए उसके बाद आपको potato graphics का option भी मिलेगा आप इसको enable करें disable करें क्योंकि यह अभी हर device के साथ compatible नहीं है तो आप इसको enable करें कोई फर्क नहीं पड़ level नहीं करेंगे तो आपकी sensitivity और control चले जाएंगे जो कि बहुत गलत होगा आपके साथ फिर आप मुझे गालिया दोगे इस से पहले ही बता दे रहा हूं यह point को on करके रखना safe sensitivity setting को और अगर आप यह apply करके चलाएंगे game पर तो आपके control थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकते जादा नहीं होएंगे आपके control में कोई शेल चाड़ी नहीं रहेगी बस थोड़ा बहुत right से left हलका full का हो सकता है उसके बाद आपको back में आना है फिर आपको देखना है experimental graphics पर इस पर आपको sound quality ultra में दे रखिये आपको इसको low कर देना है क्योंकि अगर हम ultra पर चलाएंगे आपका device heat नहीं होगा और एकदम smooth game पर ले चलेगा उसके बाद simple आपको apply कर देना है इसके बाद देखेंगे आप auto setting optimized हो चुकी है graphics for Xiaomi Redmi Note 7 Pro automatic apply हो गई है इस पर graphics तो आपको बस run game करना है game start हो जाएगा यहापर और 476 memory boosted कर दिया मतलब यह automatic आपकी memory को भी boost करता ही है इसमें यह अच्छा function है काफी इसी के साथ game start हो चुका है मैं आता हूँ आपको अपने graphics को तो यहां मुझे 60 fps को option मिल रहा है अगर मैं बात करूँ Redmi Note 7 Pro की तो मुझे सिफ Ultra तक यह option मिल दा था और 60 fps मुझे यहां देखने को मिल रहा है और देखो भाई इससे आपका 100% lag issue तो fix हो ज तो आपको game start करना है हर बार अगर आपका device heat होने की वैसे lag हो रहा है तो उसके लिए मुझे contact करें मैं जल्दी ही उस पर भी वीडियो बनाऊगा अगर आप लोग चाहेंगे तो अगर आप लोग चाहेंगे अगर हमारा heat issue भी fix हो lag की तरह तो आप please comment करके मुझे बताए मैं जल्दी आपकी सुनूंगा और जल्दी ही heating issue भी वीडियो लगा और मेरे पर एक ऐसा solution है जिसका आपका device तो heat होगा नहीं अगर आप धूप में बैट के खेलोगे ना तो गारंटी के साथ कह रहा हूं heat नहीं होगा आज की date में यह updated app है PZT Plus का 14 मई है आज और यह updated app है 0.18. आगे जाके यह expired हो जाएगा मुझे नहीं पता कब होगा लेकिन मैं उसके लिए update तुरंत लाके दूँगा अपने चैनल पर आप सब के लिए आपने 600 करा दिये मेरे चैनल पर complete भाई उसके लिए thank you और अपना support देने के लिए और इतना सारा love देने के लिए बाई दिल से thank you और please यार ऐसे ही support करते हैं क्योंकि आप लोग है तो हमारा चैनल सर्वाइब कर रहा है वनना हमाये चैनल की भाई अउकाद नहीं है जो 600 क्या 50 भी बार कर लेता उसके लिए thank you भाई मिलते हैं आप से नई वीडियो में